हेलो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ tisi ki chutney की रेसिपी। ये चटनी आप एक बार में बना के महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं और जब खाना हो तो दो मिनट में आप इसे बना के तैयार कर लेंगे। बहुत ज़्यादा टेस्टी तो ये होता ही है, साथ में बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी होता है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए रेसिपी देख लेते हैं। इसके लिए गैस पे कढ़ाई चढ़ाए हैं और इसमें डालेंगे आधा कप तीसी। तीसी को बहुत जगह अलसी भी कहा जाता है। तो यहाँ पे आधा कप तीसी लिए हैं, दो चम्मच भर के जीरा डालेंगे और दो चम्मच भर के यहाँ पे साबुत धनिया भी हम ले लिए हैं। आप चाहे तो इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक तेज पत्ता कट करके डाल लिए हैं और दो तीन साबुत लाल मिर्ची भी डाल देंगे और अब हम इसे भूनेंगे। गैस का फ्लेम कम ही रखिएगा, इसे चलाते हुए हमें भूनना है, इसका कलर नहीं चेंज करना, इसे काला मत कीजिएगा। तो गैस का फ्लेम कम पे ही आप इसे चलाते हुए भून लीजिए और बहुत अच्छी खुशबू आने लगेगी। जब भुना जाएगा ना तो बहुत अच्छी खुशबू आने लगेगी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हल्का सा कलर चेंज हो गया है, तो ये बहुत अच्छे से भुना चुका है। गैस हम बंद कर देंगे और इसे ठंडा कर लेंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तब हमें इसे पीसना है। तो यहाँ पे ये ठंडा हो चुका है, अब इसे हम डालेंगे जार में। अगर आप इसे गर्म पीसेंगे ना तो ये ख़राब हो जाएगा, तो इसे एकदम से ठंडा करने के बाद ही पीसिएगा। और बिना कुछ डाले हम इसे पीस लिए हैं, नमक नहीं डालना है आपको इसमें। और आप देख सकते हैं एक महीन सा पाउडर बन के ये तैयार हो गया है। बस यही हमारा चटनी है, इसे आप स्टोर करके रख सकते हैं महीनों तक, ये ख़राब नहीं होगा। और जब भी आपको खाना होगा थोड़ा सा चटनी लेके घोल के आप बना लेंगे, दो मिनट में ये चटनी बन जाएगा। तो इसे हम एक एयर टाइट डब्बे में बंद करके रख लेते हैं। थोड़ा सा चटनी हम निकाल लिए हैं, यहाँ पे दो चम्मच हम निकाल लिए हैं, तो हम आपको बना के भी दिखा देते हैं। इसमें आपको पानी डालना है, जितना गाढ़ा पतला आप चटनी बनाना चाहते हैं ना उस हिसाब से पानी डाल दीजिए। इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसके बाद हम इसमें डालेंगे हरी मिर्ची। तो तीखा आप जैसा पसंद करते हैं उस हिसाब से हरी मिर्ची ले लीजिए। एक हरी मिर्ची महीन चॉप करके हम डाले हैं। थोड़ा सा प्याज डालेंगे महीन चॉप करके। और इसके बाद इसमें हम डालेंगे धनिया का पत्ता, अगर आपको पसंद है तो ज़रूर डालिएगा ढेर सारा। एक नींबू का जूस डालेंगे, अगर आप चम्मच से लेंगे तो दो चम्मच होगा, और ये ज़रूर डालिएगा, इससे ना चटनी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और नमक डाल लीजिए अपने टेस्ट के अनुसार और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। बस बन गया ना चटनी दो मिनट में।
तो ये पाउडर आप बना के रखेंगे और जब आपको खाने का मन करेगा दो मिनट में आप चटनी तैयार कर सकते हैं। और बहुत ज़्यादा टेस्टी ये चटनी बन के तैयार होता है, साथ में ये बहुत हेल्दी भी होता है, ये शायद आप लोग को पता ही होगा। तो बस इसे हम सर्व कर लेते हैं। एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा और हमें बताइएगा कि कैसा लगा मेरा ये रेसिपी। रेसिपी अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। अगर कुछ अच्छा नहीं लगे तो वो भी हमें बता दीजिए ताकि हम उसे सुधार सकें। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ।